Hello everyone, I am back with another video and today's topic is whole formulation. हमने पिछली वीडियो में LS Coupling के बारे बढ़ा था, Term Symbol के बारे बढ़ा था, Full Term Symbol हम किसी भी Electronic Configuration का कैसे रिखाते हैं, उसके बारे बढ़ा था. उनकी Links मैं आपको Description में देदू कि आप उनको पढ़ना तो आपको Whole Formation भी Better समझ आएगा. तो होता क्या है? जैसे हमें कोई Electronic Configuration दिया है, कोई भी मंदब दिया है, जैसे हमेंने दिया D2, यानकी D Orbital में 2 Electrons हैं, ऐसे ही उन्होंने हमेंने दिया D8, तो D8 Orbital में कितने 8 Electrons है D Orbital में, लेकिन क्या होगा? जो D2 Orbital है, उसमें तो सीधे-सीधे एक-एक Electron Unpair आजाएगा, लेकिन जो D8 Electron होगा, उसमें हो जाएगी Electrons की Pairing, तो असल में होता क्या है? कि जैसे-जैसे हमारा की जो सिस्टम है Electron का, या Electron बढ़ते जाते हैं, उससे क्या होता है? हमें term symbol ढूणने में परिशानी होती है, यानि कि जैसे अगर D2 Electron है, मतलब D में 2 Electron है, तब तो हम सिंपली आसानी से term symbol ढूण सकते हैं, लेकिन जब उन्होंने दे लिए D8, तब उसमें इतने सारे Electron होने की वज़ा से, हम term symbol आसानी से नहीं निकाल पाते हैं, तो करते क्या हैं, जैसे हम Electron को consider करके term symbol निकाल रहे थे, हम उसका opposite कर देते हैं, होल को गिन लेते हैं, यानि कि वेकेंसी को गिन लेते हैं, कि कितनी जगा खाली रहे गई, जैसे Electron कितने होने चाहिए थे, टोटल, हर Orbital में fix होते हैं, जैसे हमारे S में 2 Electron, V में 6, D में 10 हैं तो टोटल कितने होने चाहिए थे, कितने हैं और कितनी खाली जगा रहे गई, तो हम Electron ना गिन कर, वो खाली जगा गिनते हैं, और उसी को हम Hold कहते हैं, और Hold को ही गिन कर, जो हम Term Simple निकालते हैं, उसको हम बोलते हैं, Hold Formulation, तो Hold Formulation यही था, तो अब Hold Formulation में, अगर मैं और Example लेकर समझाओ, तो आपको बैटर समझ आएगा, जैसे मात लो, जो हमारा Configuration है, वो है P4, ठीक है, यह हमारी P, यह 1 Electron, यह 2 Electron, ऐसे ही P4 के रिए में किसमें से बनाएं, 1, 2, 3, और 4, ठीक है, तो अब होता क्या है, Hold Formulation के हिसाब से, देखो P2 में कितने Electron हैं, 2 Electron निक रहे हैं, अब इसमें P में Maximum कितने Electron जा सकते हैं, 6 Electron जा सकते हैं, तो इसमें कितनी खाली जागा रहें, 2 खाली जागा रहें, तो इससे क्या होगा, कि हम P2 का आसानी से term symbol निकाल सकते हैं, तो P4 का और P2 का term symbol identical होगा, क्यों, क्योंगी इसमें हम Wholes कितने देखें, 2 Wholes हैं, ठीक है, होल्स है, यहां Simple मतलब है, कि P में Maximum, मेरे शब्दों पर ज्याने न, P में Maximum 6 Electron आ सकते हैं, पेकिन इसमें कितने हैं, 4, 2 की जगा है, 2 की वेकेंसी हैं, तो कितने होल्स होगए, 2 होल्स होगए, तो P2 और P4 का जो term symbol होगा, वो क्या होगा, identical होगा, same होगा, अब यहां एक छोटा सा फरक आता है, किस में आता है, मतलब हम कहह रहें कि term symbol identical होगा, same होगा, छोटा सा फरक आता है, जे की value पर, जे जो हमने नया angular momentum निकाला था, पूरा जो हमारे total angular momentum आया था, जिससे हम capital J से दिखाते हैं, फरक आता है उसकी value में, अब term symbol हम कैसे लिख रहेते, term symbol हमने L, यहां पर J था, और यहां पर 2S plus 1 था, अब यह S को same होगए है, इसमें हम इसको बाता है, यह भी same होगा, L भी same होगा, फरक कहा आएगा, J की value में फरक आएगा, हमने कल वारी वीडियो में पढ़ा था, जो हमने full time symbol की वीडियो पढ़ी थे, उसमें हमने देखा था, कि जो J की value होती है, L plus S और J बराबर L minus S, यह किस हिसाब से होती है, जब हमारा electronic configuration यानि कि जो orbital है, लास्ट वाली, जिसमें electron पहुचा होगा, तो जब उस orbital में electrons half field से जादा हो, for example, D में कितने आते हैं, 10, half field कम होगी, जब होगे 5, तो अगर 5 electron से जादा electrons है, तब हम J की value क्या लगाएंगे, L plus S, और अगर electrons half field से कम हैं, यानि कि 5 से कम हुए, तो क्या लगा जब होगी, J की value L minus S, अब चाहिए, D के लिए देखो, P के लिए देखो, किसी के लिए देखो, P के लिए देखेंगे, तो P में total कितने हो सकते हैं, 6 electron, तो half field कम होगे, जब होगे 3 electron, तो अगर 3 से जादा electrons है, तब हम J की value लगाएंगे, L plus S, और 3 से कम electrons है, तब हम J की value लग आते हैं, capital L के लिए, मैं आपको term symbol निकाल के बता रही हूँ, कि तोनों के identical आएंगे, और J वे किस हिसाब से फरक है रहा, तो देखो, L अगर मैं निकाल हूँ, तो यह plus 1, 0, minus 1, ऐसे ही यहाँ पर plus 1, 0, और minus 1, ठीक है, तो अब होगा क्या, L की value कैसे लिए जो भी हम इलेक और consider कर रहे हैं, उसकी value को plus करते लिकलती है, तो plus 1 और 0, plus 1, और यहाँ पर भी इसकी L की value, plus 1 और 0, sorry, minus 1 और 0, minus 1, मतलब 1 ही रहा जाएगी, जो पूरी add होकर आएगी, वो 1 ही रहा जाएगी, तो L की value क्या रही है, 1 आ रही है, अब L बराबर 1 के लिए, जो हमारा symbol होता है, हमने symbol assign की है, हर L की value के लिए, कोई न कोई हमने symbol बताया है, तो L की value जो Y होती है, तो symbol क्या होता है, P, क्या symbol होता है, P, capital P, जिसके बात क्या करेंगे, spin multiplicity निकालेंगे, वो कैसे लिकलती है, 2S plus 1 से, अब उसमें S क्या है, जितने भी electron हम देख रहे हैं, उनकी जो जो spin है, plus half, plus half, ऐसे ही plus half, plus half, यानि कि हम plus half, plus half, निकाल रहे है, अब मतलब असल में होता क्या रहे है, हम किसी आसानी से निकाल सकते हैं, है ना, इसी की मदद से हम जाने है, कि B4 की भी same होगी, तो हम P2 को considerator में चलते हैं, खेंगे, तो P2 के लिए, हमारा जो L आया हुआ है, 1, यान इसे निके से हमारी जो इस पर नहीं हो, plus half, plus half, यान कि 1, तो S बराबर किता आया, 1, S बराबर आया, 1, ठीक है, अब S बराबर बन आ गया, तो इस से के निकलेगा, 2S plus 1, तो इस से हम क्या मिला सकते है, 2S plus 1, तो 2 into 1 plus 1, तो 2 plus 1 equals 3, ठीक है, यह आई S की वैल की वैल की वैल की जो हमारा term symbol होगा, वो क्या होगा, L की जला हम क्या रखेंगे, यह वाला symbol, यान कि P, उपर क्या रखेंगे, 2S plus 1 की value, यान कि 3, और जो नीचे रखेंगे, वो क्या होगा, J बराबर L plus S, या J बराबर L minus S, अब देखो, इस से बहतर समझ आएगा, कि जैसे हमारा P2 के लिए जो configuration निकला, जो term symbol निकला, वो क्या रखेंगा, 3 और P, अब हमें देखना है नीचे की value, मैं यही कहना चाहिए, जो term symbol है, वो same to होगा, लेकिन फरक कहा होगा, J की value पर, यहाँ पर, जो ground term symbol होगा, बस उसमें फरक होगा, तो देखो, इसके लिए, जब मैं P2B लिए लगाँगी, L minus SQ, क्योंकि यह half field से कम है, मैं P2 की बात कर देऊ, P2 half field से कम है, तो मैं J की value क्या लगाँगी, L minus S, अब L कितना है, 1, S कितना है, 1, तो L minus S वराबर 0, तो P2 के लिए क्या हैगा, यह वाली ground term आएगी, और जब मैं P4 के लिए रेखूँगी, तो मैं क्या लग electron है, उसमें 3 से जादा electron है, तो मैं J की value का लगाँगी, L plus S, तो L plus S मतलब 1 plus 1, equals 2, तो जो P4 के लिए होगा, क्या हो जाएगा, 3, और यहापर 2, तो के बात कहां पर आया, J की value में आया, तो हम यह कह सकते हैं, कि whole formulation क्या होता है, whole formulation में यह होता है, कि हम whole को consider करते हैं, यानि क जो भी हमारी vacancy है, उसको consider करते हैं, तो उससे क्या होता है, जैसे यह जो P2 है, यह जो P4 है, इन दोनों के जो term symbol है, वो identical होगे, और हम अगर P2 का आसानी से निकाल सकते हैं, तो वही जो उसका term symbol आएगा, वही हो जाएगा, P4 का भी term symbol, बस फरक कहाएगा, J की value पर, वो भी क्यों होगा है, क्योंकि half field और more than half field और less than half field का concept लग रहा है, अगर कहीं नहीं लग रहा हो, तो सेम रहिंगे दोनों के, और अगर कहीं लग रहा होगा, तो दोनों के reflect हो जाएगा, इस तरीके से अगर हम example लें D1 और D9 का, तो देखते हैं क्या हो, तो हमने लिया D1 and D9, तो तो D1 जो होट बनाए है, D1, तो इसमें क्या होगा? यह बन एक electron और D9 में क्या होगा? D9 में होगे हमारे 9 electron और, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, अप्ये तो, D1 का हम easily term symbol निकाल सकते हैं, लेकिन D9 में इतने सारे electrons होने की वज़ा से हमें दिक गताईगी term symbol निकालने में, तो क्या ओल formulation की मदद से, यानि कि हम holes को consider करके, D1 का जो भी हमारा term symbol आएगा, वही हमारा D9 का आएगा, किस तरीके से? देखो, यहाँ पर हम क्या मालेंगे? एक unbared electron है, एक electron है, और D9 में एक ही vacancy है, एक ही hole है, यानि कि जो कमी है, D में कितने होने चाहिए थे, जो total कितने आ सकते ह maximum 10 आ सकते हैं, लेकित इसमें एक की कमी है, है ना, 9 है इसमें, एक की कमी है, तो जो एक electron है, D1 में, और जो एक कमी है, D9 में, दोनों सेम है, इसलिए इनके जो term symbol होगे, वो सेम हो जाते हैं, बस इनमें फरक कहा आएगा, J की value, जलो तो देखते हैं, जब हमने D1 का लेखा, तो यहां पर क्या है, plus 2, plus 1, 0, minus 1, minus 2, तो जो L की value होगी, वो क्या होगी, plus 2, है ना, और 2 के लिए जो हमारा symbol होगा, वो क्या होगा, L वराबर 0 के लिए S, L वराबर 1 के लिए P, और L वराबर 2 के लिए D, तो हमारा symbol होगा, क्या है, D, उसके बाद हम देखेंगे, spin multiplicity, तो S की value क्या होगी, plus half, तो 2S, plus 1 में जबना जगा होगी, तो यह आया, half, plus 1, 2 से 2 के लिए, 1 plus 1 equals 2, ठीक है, तो जो हमारा term symbol होगी, क्या होगी, और D पे उबर क्या होगा, 2S plus 1 बाद होगी, 2, तो यह तो आया, इन दोनों का common term symbol, लेकिन जब मैं दोनों की ground term symbol की बात परूँग तो कहाँ फरक आएगा, J की value पर, किस तरीके से, जब हम D बन देखेंगे, तो यह half field से कम है, तो J की value क्या लगा होगी, L minus S, तो L minus S मतलग हमारा 2 minus 2 बराबर 0, तो जब मैं D बन के लिए देखेंगी, तो J की value के लिए 0 आई, और इसी तरीके से, जब मैं D 9 के लिए देखें J की value के लिए 4, तो यहाँ पर फरक हो जाएगा, यहाँ पर 0 आईगा, D 1 के लिए, और यहाँ पर 4 आईगा 9 के लिए, D 9 के लिए, अब यह तो बात हो गई, कि जब हमारा D 2 भी 4 है, D 1, D 9 है, इसके अलावा, अगर मान लो, कि जो हमारा configuration है, वो half field और full field है, तो आप उसमें हमें किया करेंगे, थिए अप और full field में क्या करेंगे, क्योंकि उसमें तो हम बोल रहते हैं, कि J की value में फरक कवा आता है, जब half field से कम हो, यह half field से जाधा हो, अब जब half field और full field ही है, तो उसमें हम consider नहीं कर सकते, क्यूं? क्यूंकि, full field में vacancies होंगी ही नहीं, है ना, full field में यह छोट होगी नहीं, वेकेंशी का ही तो मतलब ओल है, तो होल भी नहीं होगी तो हम उसमें यह नहीं कह सकते कि इन दोनों का term symbol same token उसमें term symbol अलब होगा, किस तरीके से? देखो अगर हम माग लें D5 और D5 ठीक है तो D5 के लिए जो कॉन्सिपूरेशन होगा हो फिर्टा हुआ A, 2, 3, 4, 5 ठीक है ऐसे नहीं D10 के लिए A, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 अब आपको क्या देख रहा है फुल फिल्ड है फुल फिल्ड में कोई भी होल नहीं है तो हमें इसका अलग से ही टम सिंबल निकाना पढ़ेगा तो अब लेको D5 के लिए कैसे निकालेगे सबसे पहले L की वेर्यू प्लस 1, 0, minus 1 और minus 2 तो L की वेर्यू क्या होगी फ्लस का 2, फ्लस का 1, फ्लस का 0, minus 1, minus 2, ये कैचल, ये कैचल, क्या बचा, 0 बचा दो, L बचा दो, L बराबर 0 तो इसके ही जो टम सिंबल लाएगा, होगे आएगा S, multiplicity क्या होगी, 2S plus 1, 2 इंटो 5 by 2, plus 1, यूशे को होगया, और आया 6 तो जो टम सिंबल बना होगे, बना S, और उपर लगा होगा 6, और जो J की वेर्यू आईडी होगे, वो आईडी है, L की वेर्यू माइनस 6, तो ये हो जाएगा हमारा negative में, तो इसका जो टम सिंबल होगा होगा, होगा S6, अब ये जो टम सिंबल D5 का आया, हम ये नहीं कह सकत ये होगा D10 का, क्योंकि D10 में बोल भी होल नहीं है, तो D10 का टम सिंबल हमें अलग से दिखाना पड़ेगा, तो जो D10 का टम सिंबल होगा, वो किस तरिके से दिखेगा, देखो इसकी वेल्यूस देखो, प्रसवाइन, 0, माइनस 1, माइनस 2, अब देखो हर इलेक्रॉन की द प्लस हो, इस इलेक्रोन की प्लस हो, ऐसे ही इसकी प्लस वन, इसकी प्लस हो, इस तरिके से हम सारी वेल्यूस प्लस कर लेंगे, मतलब जो भी हर जो भी इलेक्रोन है, जितने भी इलेक्रोन है, हार इलेक्रोन की हमें वेल्यूस प्लस करनी होती है, तो उससे क्या हुआ, जो ह यहां पर जो S है टोटल स्पिन है वह कित्य होगी वह भी होगी जीरो यहां पर में कित्नी लगाई 5 by 2 क्योंकि हाफ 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 पांच बार हाफ है 5 by 2 हो जाएगी सबकी मिक्स अब यहां पर क्या होगा प्लस की हाफ माइनस की हाफ होगी जो टूटल स बचेगा वह कित्ना बचेगा 0 तो 2 इंक्नी 0 ब्लस 1 इक्वल्स 1 तो जो S आया जो हुमारी 2S प्लस 1 आई जो हमें ऊपर लगाने होगी होगी ती आई 1 तो देखो दोनों में फरत है जो हमारा D 10 था फुल फिल था उसका लिए 6 प्लस 2 इस आया और जो हमारा D 10 था उसके 1S आया तो हमने क्या सीका कि जो होल पॉल पॉलेशन है वह हम तभी कर सकते हैं जब कमी हो थी कि कोई कमी भी मिया फुल फुल फिल है वो जब हमारी हाफ मतलब फुल पुल फिल इसे कम होगी तो जितनी कमी रह गई पुल फुल्फि वेकर आएगा जैसे हमने P2, P4 का देखा तो यह था होल फॉर्मुलेशन का फूला कॉंसेप्ट, I hope आपको समझ आया होगा, आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूर सकते हैं, that's all for today, thank you so much.